हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. Rajendra Singh Rajawat. इस वीडियो में हम माइग्रेशन इन fishes यानी कि मछलियों में प्रवासन के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम जैसा कि परिचित है, माइग्रेशन इज, माइग्रेशन का मतलब होता है it's a two way journey, यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना और वापस उसी स्थान तक आना। इसका मतलब ये जो पीरियोडिक मूवमेंट होता है ये जनरली एक रेगुलर मूवमेंट होता है, सामान्यतः यह सीजनल होता है, यानी कि सीजन पर डिपेंड करता है। और इसमें fishes की एक स्पीशीज़ के जो मेंबर होते हैं वो एक साथ एक एरिया से दूसरे एरिया की ओर माइग्रेट होते हैं। और ये दो कारणों से मुख्यतः हो सकता है, या तो फीडिंग के लिए या फिर ब्रीडिंग के लिए। तीसरा एक कारण और हो सकता है इसमें क्लाइमेटिक कंडीशंस से बचने के लिए, एडवर्स क्लाइमेटिक कंडीशंस से बचने के लिए। इसके बाद हम बात करें तो माइग्रेशन वर्टिकल हो सकता है, यानी कि डीपर वाटर से सरफेस वाटर की ओर हो सकता है, या वाइस वर्सा हो सकता है, यानी कि सरफेस वाटर से डीपर वाटर की ओर। दूसरा माइग्रेशन में भी हॉरिजॉन्टल, यानी कि ये टुवर्ड्स अपस्ट्रीम हो सकता है या टुवर्ड्स डाउन स्ट्रीम भी हो सकता है। नेक्स्ट, इस स्लाइड में हम टाइप्स ऑफ माइग्रेशंस के बारे में बात करेंगे, जो कि स्टिमुलस के बेसिस पर होता है कि कारण क्या रहा माइग्रेशन का। तो जैसा कि हमने प्रीवियस स्लाइड में भी बात किया कि माइग्रेशन के तीन मुख्य कारण हो सकते हैं। सबसे पहला क्लाइमेटिक माइग्रेशन, यानी कि in search of better climatic और एनवायरमेंटल कंडीशंस, बेहतर पर्यावरणीय या वातावरणीय जलवायु को प्राप्त करने के लिए, यानी कि एडवर्स एनवायरमेंटल कंडीशंस को अवॉइड करने के लिए क्लाइमेटिक माइग्रेशन होता है। जैसे कहीं पर बहुत ज़्यादा सर्दी होती है तो उस एक्सट्रीम कोल्ड से बचने के लिए एनिमल्स कुछ समय के लिए दूसरे एरिया में माइग्रेट हो जाते हैं ताकि वो अपने आप को सुरक्षित रख सकें एक्सट्रीम कोल्ड से। दूसरा हम बात करें तो gametic migration. Gametic migration spawning के लिए होता है, यानी कि ब्रीडिंग के लिए होता है, यानी कि कुछ जंतुओं में स्पानिंग के लिए जंतुओं को अपने फीडिंग एरिया से स्पानिंग एरिया तक माइग्रेट कर, करना पड़ता है और उस एनवायरमेंटल कंडीशन में ही वो स्पानिंग करते हैं। तीसरा एलिमेंटल माइग्रेशन, ये फीडिंग के लिए होता है, यानी कि जहाँ पर कहीं भोजन की कमी होती है तो उस स्थान से जंतु ऐसे स्थान की ओर माइग्रेट करते हैं जहाँ पर उनको प्रॉपर फूड मिलता है। तो ये तीन तरह के माइग्रेशन के टाइप्स होते हैं, climatic migration, gametic migration and elemental migration. इसके बाद मेथड्स ऑफ माइग्रेशन। fishes तीन तरह की विधियों का उपयोग माइग्रेशन के लिए करती हैं। सबसे पहला मेथड है ड्रिफ्टिंग। इसके अंतर्गत fishes वाटर करंट्स के साथ साथ पैसिवली ट्रेवल करती हैं, यानी कि जिस दिशा में जलधारा बहती है उसी दिशा में मछलियां उसके साथ साथ बहती हैं और एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंच जाती है। दूसरा तरीका है रैंडम लोकोमोटरी मूवमेंट, यानी कि fishes एक स्थान पर रिलीज करने के बाद सभी दिशाओं में रैंडमली अगर डिस्ट्रीब्यूट होती है या मूवमेंट करती है तो वो रैंडम लोकोमोटरी मूवमेंट कहलाता है, जिसके अंतर्गत मछलियां एक जगह पर जैसे पॉन्ड में अगर रिलीज करी है और वो किसी भी दिशा में लोकोमोशन कर सकती हैं। तीसरा ओरिएंटेटेड स्विमिंग, इसके अंतर्गत मछलियां किसी एक विशेष दिशा में ही माइग्रेशन करती हैं और उसको हम ओरिएंटेटेड स्विमिंग कहते हैं। तो ये तीन विधियां मछलियां माइग्रेशन के लिए काम में लेती। इसके बाद हम पैटर्न्स ऑफ माइग्रेशन के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें सबसे पहला पैटर्न है डायड्रोमस। डायड्रोमस यानी कि between sea water and fresh water, यानी कि अगर मछलियां सी वाटर में रहती है तो फ्रेश वाटर की तरफ माइग्रेट होंगी और वापस सी वाटर में आ जाएंगी। या दूसरा हो सकता है कि फ्रेश वाटर में अगर रहती हैं तो सी वाटर की तरफ माइग्रेट करेंगी और वापस फ्रेश वाटर में आ जाएंगी। तो इसको फिर से हमने तीन भागों में डिवाइड किया है, जो कि डायड्रोमस है, जो कि सी और फ्रेश वाटर के बीच में होता है। पहला है एनाड्रोमस।
एनाड्रोमस के अंतर्गत मछलियाँ सामान्यतः जो उनका फीडिंग एरिया है वो ओशियंस होते हैं, यानी कि वो मराइन वाटर में रहती हैं, लेकिन इस, उनका जो स्पॉनिंग एरिया है वो फ्रेश वाटर होता है, यानी कि वो स्पॉनिंग के लिए फ्रेश वाटर में जाती है। ब्रीडिंग जो उनका होता है वो सिर्फ फ्रेश वाटर में होता है और ब्रीडिंग के बाद वो वापस अपने फीडिंग एरिया यानी कि ओशियंस में लौट आती हैं। ऐसा हमें देखने को मिलता है salmon, hilsa, sturgeon and trout fishes में, यानी कि इनका फीडिंग एरिया जो ओशियंस है ये स्पॉनिंग के लिए मराइन वाटर ओशियन से फ्रेश वाटर की ओर जाती है और वापस आफ्टर ब्रीडिंग ओशियंस में लौट आती हैं। और इसके और एग्जाम्पल हम बताएं जैसे स्टिकल बैक है, पेट्रोमाइजोन मेराइनस है, लैम्पेट्रा फ्लूविएटस टेलिस है, ये सब ओशियन से फ्रेश वाटर में ब्रीडिंग के लिए आते हैं और वापस ओशियंस में लौट जाते हैं। दूसरा तरीका जो है पैटर्न माइग्रेशन का वो है कैटाड्रोमस माइग्रेशन, जो कि डायड्रोमस का ही पार्ट है। इसके अंतर्गत फ्रेश वाटर की मछलियां यानी कि जहां पर वो सामान्यतः रहती हैं, जो उनका फीडिंग एरिया है, स्पॉनिंग के लिए वो ओशियंस की ओर जाती हैं और वहां पर स्पॉनिंग के बाद वापस जो उनका जो लार्वा होता है, जैसे कि फ्रेश वाटर एंगुला है, वो वापस फ्रेश वाटर को ही लौट आता है। यानी कि इनमें स्पॉनिंग के बाद जो एडल्ट होते हैं वो मर जाते हैं और उनके जो यंग हैं, जो लार्वा हैं, वो वापस फ्रेश वाटर की ओर लौट आते हैं, where they attain maturity and again migrate to sea water. Then next we will discuss about amphidromous migration. Amphidromous का मतलब होता है ये दोनों तरफ हो सकता है, fresh water to sea and vice versa, यानी कि sea to fresh water also, जैसे कि गोबीज जो fishes है, स्मॉलेस्ट फिश, उसके अंतर्गत इस तरह का देखने को मिलता है। ये हम जिसके बारे में चर्चा कर रहे थे अभी कि एंगुला जो कि एक फ्रेश वाटर फिश है, यहाँ पर हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा Anguilla that is a fresh water fish, this is Anguilla fresh water eel. ये स्पॉनिंग के लिए ओशियंस में जाती है। You can see here in this slide, this is adult Anguilla, adult eel. ये सामान्यतः फ्रेश वाटर में रहती है, लेकिन माइग्रेट होकर के स्पॉनिंग के लिए सारागासो सी में जाती है। यहाँ पर ये ब्रीडिंग करती है और उसके बाद इसका लार्वा प्रोड्यूस होता है, जिसको लैक्टोसेफेलाई लार्वा बोलते हैं। फिर ये एल्वर लार्वा में यानी कि ग्लास इल में डेवलप होता है और ये वापस पूरी तरह से मैच्योरिटी गेन करने के लिए ये फ्रेश वाटर की ओर लौट आता है और यहाँ पर एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है।
और उसके बाद वापस अगर इसको रिप्रोडक्शन करना है यानी ब्रीडिंग करना है तो इसको ओशियंस की ओर जाना पड़ता है, जिसे हम कैटाड्रोमस माइग्रेशन कहते हैं। So this is the route of migration for Anguilla which is a fresh water eel. और इसके यहाँ पर जो दो लार्वा है, लेक्टोसेफेला लार्वा और दूसरा ग्लास एल या एल्वर लार्वा, वो दिखाए गए हैं। इसके बाद अगर हम पैटर्न्स ऑफ माइग्रेशन को ही कंटिन्यू करें तो दूसरा जो होता है, पहला हमने डायड्रोमस के बारे में चर्चा करी, देन पोटेमोड्रोमस दूसरा जो पैटर्न्स ऑफ माइग्रेशन है, इसके अंतर्गत जो मूवमेंट होती है वो सिर्फ फ्रेश वाटर तक ही कन्फाइंड होती है, जैसा कि हम सामान्यतः फ्रेश वाटर fishes में देखने को मिलता है, जैसे कि कार्प्स में, जो कि रिवर्स में ही एक स्थान से दूसरे स्थान तक माइग्रेट होती हैं। दूसरा जो लास्ट मेथड है तीसरा, वो है ओशियनोड्रोमस पैटर्न ऑफ माइग्रेशन। इसके अंतर्गत marine fishes long distances travel करती हैं, लेकिन वो सिर्फ सी के अंतर्गत ही होता है, यानी कि ओशियंस में एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्पॉनिंग के लिए fishes जाती हैं और वापस अपने फीडिंग एरिया को लौट आती हैं, लेकिन इनके फीडिंग एरिया और ब्रीडिंग एरिया दोनों ही ओशियन के अंतर्गत यानी कि मराइन वाटर में ही होते हैं, इसीलिए इसको ओशियनोड्रोमस कहा गया है। इसके एग्जाम्पल हैं कॉड, जिसे जिसका साइंटिफिक नेम है Gadus morhua, then herrings that is Clupea, mackerels that is Pleuronectes platessa, and tunas that is Thunnus. So ये तीन तरह के पैटर्न्स ऑफ माइग्रेशन थे। जैसा हमने पहले ये फर्स्ट इज डायड्रोमस जिसमें तीन पार्ट पढ़े, एनाड्रोमस, कैटाड्रोमस एंड एंटीड्रोमस। उसके बाद दो पैटर्न्स ये हैं, second potamodromous and third oceanodromous. So thanks for listening and watching this video. Hope you have enjoyed the video. Thank you very much.